जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना टेस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों एक बहुत ही बड़ी वीडियो लेकर आया हूं, एक बहुत ही महत्वपूर्ण और डिमांडिंग वीडियो लेकर आया हूं, जिसके अंतर्गत आज मैं आप सभी लोगों से चर्चा करने वाला हूं airforce group C भर्ती 2021 के संबंध में कुछ ऐसे सवाल जो कि ज़्यादातर छात्रों को, ज़्यादातर उम्मीदवारों को देखने पड़ रहे हैं, जिसकी वजह से उनको काफ़ी समस्या आ रही है फॉर्म भरने में। तो दोस्तों इससे पहले मैं आपको एक वीडियो बना के दे चुका हूं जिसमें कैसे फॉर्म भरना है, किस प्रकार से जानकारी को फिल करना है, वो सब मैं आपको डिटेल में सिखा चुका हूँ। यदि आप लोगों को वो वीडियो नहीं मिली है तो वीडियो का लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, आप लोग उसे चेकआउट कर लीजिए, जिसको लगभग बीस हज़ार से भी ज़्यादा लोगों ने अपना प्यार दिया। यहाँ पर दोस्तों बात करेंगे airforce group C भर्ती में कौन कौन से सवाल हैं। तो दोस्तों उससे पहले मैं आपको बता दूं कि पिछली वीडियो पे हमें जितने कमेंट मिले उसमें बहुत सारे सवाल थे। तो सबसे पहले हम आपको उन सवालों को रूबरू कराना चाहेंगे, जिसमें आप लोगों को बताएंगे कुछ ऐसी गलतियां दोस्तों, यदि आप लोगों ने एग्जाम फॉर्म भरते समय वो गलती की होंगी तो आप लोगों का फॉर्म नहीं लौटेगा। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। ये कौन कौन से कारण है मैं वो भी आपको डिटेल में बताऊंगा। तो गुजारिश होगा वीडियो को स्किप ना करें, अंत तक जरूर देखें, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाली है आपके airforce group C भर्ती को लेकर। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक एक करके आप लोगों को सभी सवालों के जवाब बताने वाला हूं। तो आप सभी भाई बहनों से गुजारिश होगा वीडियो को अंत तक जरूर देखें, इसके बिल्कुल ना मिले। और जैसे ही आप लोगों को आपके सवाल का जवाब मिल जाए, वीडियो को एक प्यारा सा LIKE देके वीडियो को शेयर कर दीजिए। यहाँ पे दोस्तों कुछ छात्रों ने हमसे पूछा है कि सर हमारे पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो हम उसकी जगह पे पासपोर्ट लगा सकते हैं क्या? तो दोस्तों बिल्कुल नहीं, आप लोगों को डोमिसाइल यानी कि मूलनिवासी ही लगाना पड़ेगा, उसके अतिरिक्त आप लोग कोई और सर्टिफिकेट नहीं लगा सकते। सर हम पंजाब से हैं, कौन से जोन से अप्लाई करें? तो दोस्तों आप लोग जहां से भी बिलोंग करते हैं जोन को सिलेक्शन आप लोगों को खुद ही करना होगा, इसके सिवा आप लोगों का जोन सिलेक्शन में कोई मदद नहीं करेगा। बात करेगा डोमिसाइल सर्टिफिकेट ना हो तो क्या करें? तो दोस्तों डोमिसाइल सर्टिफिकेट नहीं है तो बनवा लीजिए, इसके अलावा आप लोगों के पास कोई ऑप्शन नहीं है, आप लोग फॉर्म नहीं भर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों बच्चे पूछ रहे हैं कि सर डोमिसाइल अप्लाई कर सकते हैं बिना डोमिसाइल के? तो दोस्तों बिना डोमिसाइल के अप्लाई नहीं कर सकते। बात करेंगे कास्ट सर्टिफिकेट को लेकर। तो दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट एयरफोर्स की वैकेंसी है, डिफेंस की वैकेंसी है, ऑल इंडिया वैकेंसी है, सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट आप लोगों को यहाँ पर मांगा जाता है। एक छात्र ने हमने पूछा है कि सर ऑर्डिनरी पोस्ट भेजेंगे कि स्पीड पोस्ट? तो आपको बता दूं दोनों में से किसी भी ऑप्शन से भेज सकते हैं। इससे पहले सीआरपीएफ की वैकेंसी में भी बच्चों ने स्पीड पोस्ट के द्वारा भेजा था, जिसके आवेदन उनके स्वीकार हुए थे। तो आप लोग कोई भी मेथड आप अपना सकते हैं। यहाँ पे बोला गया है कि मेरे पास मूलनिवासी नहीं है लेकिन आधार कार्ड है। तो दोस्तों मैं फिर से बोलूंगा मूलनिवासी ही अप्लाई करना है और उसके सिवा कोई कागज नहीं डाल सकते। यहाँ पे हम चंचल कुमार कह रहे हैं हमसे कि सर आपने कंफ्यूजन दूर कर दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग वीडियो से ऐसे देखते रहिए, प्यार बनाए रखिए। 123 पोस्ट है क्या यहाँ पर? दोस्तों 123 पोस्ट नहीं है, लगभग 1500 के लगभग आप लोगों के यहाँ पे पोस्ट निकाली गई है। बोला है यहाँ पे कि फोटो को अटेस्टेड करना है। जी हाँ दोस्तों, फोटो को अटेस्टेड करना है। उस फोटो के जैसा आप लोग का फोटो है उस फोटो पे आप लोगों को यहाँ पे अपने साइन करने होंगे, जिसको आप लोगों को सेल्फ अटेस्टेड नाम से बताना होगा। वहीं पर दोस्तों यहाँ पे आपके पूछा जा रहा है कि एनसीसी का यहाँ पे फायदा मिलने वाला है कि नहीं? तो जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को एनसीसी का कोई फायदा नहीं मिलने वाला, क्योंकि यहाँ पे आप लोगों को एनसीसी में कोई भी प्रकार का रिजर्वेशन नहीं मिलने वाला। यहाँ बोला जा रहा है कि यूनिट में आप लोगों को क्या लिखना है, तो दोस्तों यूनिट में साफ साफ बता चुका हूं मैं आपको, इससे पहले मैं आपको क्लेरिफिकेशन दे चुका हूं कि आप लोगों को सिर्फ यूनिट का नाम लिखना है, ईस्टर्न वेस्टर्न साउथर्न यूनिट जो भी यूनिट है वही सारी जानकारी आपको यहाँ पर लिखनी है।
यहाँ पर एक बच्चे कह रहे हैं हमसे कि सर आप सही कह रहे हो, आप लोगों का कंफ्यूजन दूर हो गया। तो दोस्तों ऐसे ही हमारी कोशिश बनी रहती है आप लोगों का कंफ्यूजन दूर कराने के लिए। यहाँ पे बोला है एक फॉर्म ऑफ एनवलप दोनों पे टाइप करना है बोल रहे हैं, तो दोस्तों आपको टाइप नहीं करना है, टाइप आपको केवल फॉर्म कराना था, क्योंकि पहले फॉर्म नहीं छपे थे, जिसकी वजह से आप लोगों को सिर्फ प्रोफार्मा दिया गया था कि आप लोगों को इस प्रोफार्मा को टाइप कराना है, लेकिन आपको फॉर्म बाई हैंड आपको अपने हाथ से ही भरना था। डोमिसाइल की जगह आधार कार्ड नहीं लगा सकते, E W S certificate ex serviceman दोनों है तो किससे फिल करेंगे? तो दोस्तों आप लोगों को एक्स सर्विसमैन कोटा फिल करना चाहिए। पूरा फॉर्म ब्लैक लेटर में फिल करना है। जी हाँ दोस्तों, ब्लॉक लेटर में फिल करेंगे तो भी आपको कोई प्रकार की समस्या नहीं आएगी, बल्कि आपके लिए फायदा ही होने वाला है। यहाँ पे छात्र हमसे पूछ रहे हैं कि सर कास्ट सर्टिफिकेट नहीं है, ओबीसी है तो जनरल से अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल हंड्रेड परसेंट अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप ओबीसी से अप्लाई करेंगे, एस सी से करेंगे तो ही आपको कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा। सर आपने बोला है तीन लिफाफा और उसमें दो लिफाफा लगाएगा, तो दोस्तों मैंने आपको एक एक्स्ट्रा इसीलिए बता रखा है कि यदि आप लोगों का किसी कारण से एक लिफाफा मिस हो जाता है तो आपको एक लिफाफा एक्स्ट्रा आप लोग इसमें भर सकते हैं। क्या हम मल्टीपल पोस्ट के लिए भर सकते हैं? जी हाँ, मल्टीपल पोस्ट के लिए भर सकते हैं, लेकिन कंडीशन ये होगी कि आप लोगों को एक ही यूनिट में अप्लाई नहीं करना, अलग अलग यूनिट में अप्लाई करना होगा। कुछ एड्रेस में पिन कोड नहीं है, रूपक शर्मा हमसे बोल रही हैं, तो दोस्तों यहाँ पे बता दूं कि जिस एड्रेस में पिन कोड नहीं है उनका एड्रेस पिन कोड आप लोग गूगल से निकाल सकते हैं, बिना पिन कोड के आप लोग डाक सेंड नहीं कर सकते। हाफ हाउस कीपिंग स्टाफ से बॉयज़ भर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोग देख लीजिए Notification में वैकेंसी उसमें दे रखी है, उसी हिसाब से आप लोग देख लीजिए। एक छात्र ने हमसे बोला है एम एस वर्ड में फॉर्म फिट करके निकालेंगे एक्सेप्ट होगा, तो नहीं दोस्तों, आप लोगों का फॉर्म जो होगा वो बाय हैंड रिटर्न आपको भरना है तभी एक्सेप्ट होगा। फीमेल अप्लाई कर सकती हैं, जरूर फीमेल अप्लाई कर सकती हैं। एक्नॉलेज कार्ड में जो फोटो लगाना है उसी पर साइन करनी है क्या? जी हाँ दोस्तों, वो साइन आपको फोटो पर करनी होगी। यहाँ पे बोल रखा है कि एक बच्चे हमसे धन्यवाद कह रहे हैं, तो दोस्तों उनका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों का हमने यहाँ पे डाउट क्लियर कराया। तो हाँ, यहाँ पे आप लोग अलग अलग फॉर्म भर सकते हो, लेकिन आपको जोन यानी कि आप लोग को जो यूनिट है वो अलग अलग रखनी होगी, तभी आप लोग यहाँ पे अलग अलग जोन भर सकते हो। आगे बोला है दोस्तों, यहाँ पे एक और डाउट हमसे पूछा है, जिसमें उन्होंने बोला है कि सर यहाँ पे गर्ल्स अप्लाई कर सकती हैं, तो बिल्कुल यहाँ पे गर्ल्स अप्लाई कर सकती हैं फॉर्म में। यहाँ पे बोला है कि पहले टेस्ट होगा, तो जी हाँ, पहले आप लोगों का रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम पे syllabus के ऊपर भी वीडियो तैयार हो रही है, आपसे गुजारिश होगा वीडियो से जुड़े हैं ताकि आपको रेगुलरली अपडेट्स मिल सकें। यहाँ पे आगे बोला गया है कि यूनिट्स में एड्रेस भरना है। जी हाँ दोस्तों, यूनिट्स में एड्रेस भरना है मतलब आपको यूनिट भरनी है, साउदर्न ईस्टर्न वेस्टर्न जो भी आपकी यूनिट है, एक साथ दो पोस्ट फिल कर सकते हैं। अलग अलग अगर आप अलग अलग यूनिट में भरते हैं तो ही आप दो पोस्ट फिल कर सकते हैं। आगे हमसे पूछा जाएगा फॉर्म ऑनलाइन निकलेगा क्या? अब तो फॉर्म दोस्तों मार्केट में भी अवेलेबल हो गए हैं, अब कोई इस प्रकार की कोई समस्या नहीं है। आप लोगों को सेंट्रल का कास्ट सर्टिफिकेट लगाना है, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पे आपसे बोला गया है कि यहाँ पे दोस्तों दो एनवलप तो नहीं लिखा Notification में। तो दोस्तों ये थे कुछ ऐसे सवाल जो कि ज़्यादातर छात्रों ने पूछे थे। ज़्यादातर जो सवाल थे वो कुछ इसी प्रकार के थे, इसलिए हमने गिने चुने सवालों को उठाया और इसमें से आपको कोशिश करी कि सारे जवाब देने के प्रयास करें। यहाँ पर दोस्तों जो ज़्यादा समस्या सामने वो आई वो ये थी कि सर फॉर्म को टाइप कराना है क्या? तो दोस्तों फॉर्म पहले प्रोफार्मा आप लोगों को दिया गया था, लेकिन फॉर्म आप मार्केट में अवेलेबल हो चुके हैं। आपको फॉर्म परचेस करना है, अपने पेन से उसको फिल करना है ब्लॉक लेटर्स में, और फोटो वगैरह को सेल्फ अटेस्टेड करके सीधे लिफाफे को आपको बाय स्पीड पोस्ट या फिर साधारण पोस्ट की मदद से कैसे भी भेज सकते हैं।
बात करेंगे लिफाफे पे क्या लिखना है, तो दोस्तों दोनों ही चीज़ों पे अंतर है। जब भी हम लोगों ने फॉर्म पे देखा था तो application for the post of dash और यूनिट का नाम, लेकिन लिफाफे पे हमें लिखना है application for the post of dash, यानी कि आप लोगों की पोस्ट और आगे आपको कैटेगरी। जिन लोगों ने इस चीज़ का उल्टा किया है तो दोस्तों उनका फॉर्म नहीं लौटने वाला, तो आप लोग यहाँ पे ध्यान दे लीजिए कि आप लोगों ने क्या किया है। वहीं पे बात करें आगे तो यहाँ पे दोस्तों जिन लोगों ने भी अपना डोमिसाइल नहीं लगाया उनका फॉर्म नहीं लौटेगा, जिन लोगों ने भी अपना कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगाया उनका फॉर्म नहीं लौटेगा, क्योंकि जो पांच कागज मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में बताए थे, यदि आप लोगों ने वही लगाए हैं तो ही आपका फॉर्म लौटेगा, अन्यथा नहीं लौटेगा। क्योंकि दोस्तों फॉर्म की बहुत ही ज़्यादा मारी है, इतने फॉर्म बहुत सेंड किए गए हैं, इतने फॉर्म पहुँचाए गए हैं, इसकी कोई सीमित नहीं है, कोई सीमा नहीं है। यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे कि क्या ऐसी कंडीशन रहेगी जिसके तहत आप लोग का फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हो सकता है। तो पहला तो आप लोगों का फोटो, दूसरा आप लोगों के डॉक्यूमेंट्स, तीसरा आप लोगों का लिफाफे पर लिखा हुआ आपका जो कैटेगरी है, ये आप लोगों ने कैटेगरी लिखी है तो ही आप लोगों का फॉर्म लौटेगा, नहीं लिखी तो आपका फॉर्म नहीं लौटेगा। बात करेंगे आगे, यदि किसी छात्र ने आखिरी के समय में फॉर्म डाला, जैसे मान लीजिए पाँच तारीख लास्ट है तो आप लोगों ने फॉर्म एक या दो तारीख को डाला, तो आप लोगों को वहाँ पे प्रॉब्लम आएगी, आप लोगों के फॉर्म हो सकते हैं ना पहुँचे, इसलिए फॉर्म जल्दी से जल्दी डाल दीजिए। आपका जो भी डाउट हो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपको बता देंगे कैसे भेजना है ये बता चुका हूँ, कहाँ भेजना है, कैसे भरना है ये भी बता चुका हूँ, सेंटर कहाँ मिलेगा इस पर चर्चा कर लेते हैं। तो दोस्तों अगर मान लीजिए मैंने फॉर्म अप्लाई किया और मैंने भोपाल के लिए जो ऑफिस है, भोपाल की जो यूनिट है वहाँ पे अप्लाई किया, तो मेरा जो सेंटर होगा वो भोपाल डिवीज़न के आसपास में ही मिलेगा, यानी कि भोपाल के आसपास ही कोई कोई डिवीज़न होगी जहाँ पे दिया जाएगा, यानी कि जो पूरी की पूरी यूनिट है उस पूरी यूनिट की जो डिवीज़न होगी वहाँ पर जाके आपको सेंटर दिया जाएगा। यानी कि अगर आप एमपी में अप्लाई करते हैं तो आपको भोपाल डिवीज़न दिया जाएगा, अगर आप महाराष्ट्र में अप्लाई करते हैं तो आपको मुंबई जोन के डिवीज़न दिए जाएंगे। इसी प्रकार से आप लोगों को यहाँ पर डिवीज़न सौंपे जाएंगे, वहीं पर आपको सेंटर मिलेगा। एग्जाम कब होगा तो दोस्तों वर्तमान स्थिति को देखते हुए ये कहना बहुत ही मुश्किल होगा कि एग्जाम कब होगा, क्योंकि इस समय सभी एग्जाम को पोस्टपोन कराया जा रहा है और हम बात नहीं कर सकते नए एग्जाम को कराने के लिए। लेकिन फिर भी दोस्तों अनुमानित यही है कि आप लोगों का जो एग्जाम होना चाहिए वो सितंबर अक्टूबर के बीच में होना चाहिए, क्योंकि इसके जो एडमिट कार्ड होंगे उसको जनरेट होने में काफ़ी समय लग सकता है, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आवेदन इस फॉर्म के लिए पहुँचाए जा रहे हैं, बेरोजगारी काफ़ी ज़्यादा है, जिसके तहत जो एग्जाम के फॉर्म होंगे वो पहुँचने में समय लग सकता है, जिसके तहत एडमिट कार्ड भी आपके लेट जनरेट होंगे और एडमिट कार्ड आपको बाई पोस्ट भी भेजे जाएंगे और ऑनलाइन की निकालने की सुविधा रखी जाएगी। तो आप लोग बिल्कुल परेशान ना हो, आप लोगों को ऑनलाइन भी एडमिट कार्ड प्राप्त होते रहेंगे। अब बात करेंगे syllabus को लेकर, तो दोस्तों airforce group c के syllabus के ऊपर अलग से डिटेल वीडियो बन रही है, तैयार हो रही है, जिसमें आप लोगों को प्रीवियस जो एग्जाम आया था उससे रिलेटेड भी आप लोगों को कोशिश की जा रही है कि एग्जाम का जो पेपर है वो भी मिल सके, ताकि हम आपको और भी बेहतर तरीके से समझा सके कैसा airforce group c का एग्जाम आता है। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे। फिर भी कोई डाउट्स रह जाता है तो कमेंट कर दीजिए, कमेंट में हम लोग आपका इंतजार करेंगे और कोशिश करेंगे आपके डाउट्स क्लियर करा सके। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी, LIKE कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और चैनल को SUBSCRIBE करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लीजिए।